Mobile phone number 10 digit का होता है, लेकिन ऐसा बताया जा रहा है कि ये अब 11 डिजिट या 13 डिजिट में मिलेगा, क्योंकि 10 डिजिट जो है हो चुका है।
खत्म।
इस तरह की कुछ अपडेट है। 10 डिजिट हमें याद नहीं रहता था, अब 11 और 13 होगा तो कैसा लगेगा आपको कमेंट में ज़रूर बताइए। लेकिन आप जानते हैं कि वर्ल्ड का पहला फ़ोन नंबर कितने डिजिट का था और कब आया था, पता है तो बताइए, नहीं पता है तो हम आपको बताते हैं। ये हुआ था 1970 में और ये जो हुआ था इसमें 6 डिजिट था, जो था 942968। ये डिजिट पे कॉल किया गया था। इस तरह की कुछ न्यूज़ निकल के आ रही है, आपको ये चीज़ पता था कमेंट में ज़रूर बताइए। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। मेरा नाम है रज़ा खान, आप देख रहे हैं Tech Box. मॉर्निंग में काफ़ी ज़बरदस्त Poco F5 का डिटेल वीडियो किया है, जाके ज़रूर देखिए, बहुत मजा आने वाला। आप बात करते हैं poll की, तो इसी से रिलेटेड हमने poll पूछा था Poco F5 कैसा लगा। 43% लोगों ने कहा कि ओवर प्राइस है, बाकी के उसके बाद जो सबसे ज़्यादा वोट आए 90% लोगों ने कहा कि भरोसा नहीं है, कब कैमरा डेड हो जाए, मदरबोर्ड डेड हो जाए, डिस्प्ले चल जाए, इस तरह का कुछ मामला है।
गजब बेइज्जती है।
आपको Poco F5 में क्या लगता है कमेंट में ज़रूर। तो चलिए पहले अपडेट के तरफ बढ़ते हैं। तो बात करते हैं whatsapp की। तीन अपडेट आई है जो काफ़ी ज़बरदस्त है। पहला जो है, ऐसा बताया जा रहा है कि whatsapp में माइक नहीं सपोर्ट कर रहा है। बहुत लोगों का कॉल आ रहा है लेकिन माइक नहीं जा रहा है। तो whatsapp का ऐसा कहना है कि एंड्रॉयड में ये प्रॉब्लम है और एंड्रॉयड का ऐसा कहना है कि whatsapp में प्रॉब्लम है। अब इसका है, दोनों मिलकर फिक्स करेंगे।
अबे साले।
दूसरा जो है, whatsapp में एक तरह का स्कैम चल रहा है अभी, जिसके हिसाब से अगर आप YouTube video को लाइक करेंगे तो डेढ़ सौ रुपये आपको मिलेगा। इस तरह का स्कैम चल रहा है और लोग इस पे फूल भी बन रहे हैं, इस तरह के भी अपडेट है। लेकिन आप लाइक करिए और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, तो हम आपको डायरेक्टली इस तरह का वीडियो देंगे। पैसा वगैरह तो भैया हमारे बस का नहीं है।
मैं गरीब हूँ।
लेकिन बात करते हैं तीसरा अपडेट की, तो तीसरा अपडेट बहुत ही ज़बरदस्त है कि whatsapp में अब वेयर ओएस, मतलब आपके स्मार्ट वॉच में अगर वेयर ओएस 3 है तो उसमें आप whatsapp यूज़ कर सकते हैं। इस तरह ही कुछ अपडेट है। आप कभी फ़ोन में सोचे थे whatsapp use करेंगे कमेंट में। तो चलिए अगली खबर के तरफ बढ़ते हैं। तो बात करते हैं डायमेंसिटी 8050। ये एक चिपसेट है जो बहुत ही पावरफुल है, 3.0 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक है और ये लॉन्च हो गया है। इस तरह की कोई न्यूज़ निकल के आ रही है। आने वाले टाइम में कौन सा फ़ोन इस प्रोसेसर के साथ आएगा कमेंट में बात करते हैं गूगल की। google io 2023 आज से शुरू हो गया है और ऐसा बताया जा रहा है कि फोल्ड इसी में लॉन्च होगा। इस तरह की कुछ अपडेट है। आपको क्या लगता है इसकी प्राइस कितनी होनी चाहिए, 1,40,000 या 42,000? कमेंट में जरूर। चलिए बात करते हैं iPhone 16 Pro की। तो ऐसा बताया जा रहा है कि iPhone 16 Pro जो होने वाला है उसका डिस्प्ले थोड़ा टॉल होगा, लंबा होगा। इस तरह की कुछ न्यूज़ निकल के आ रही है।
समझ रहे हो?
वैसे बात करते हैं iPhone 15 की, तो ऐसा बताया जा रहा है कि iPhone 15 Pro Max जो होने वाला है उसमें पेरिस्कोपिक सेंसर होगा जो 6x तक ऑप्टिकल जूम करेगा, जो काफ़ी ज़बरदस्त बात है।
मजा आया।
तो डिजिटल ये कहाँ तक जाएगा कमेंट में जरूर। चलिए वक्त होता है आपके सवाल लेने का। तो प्रशाल गेमर वाईटी का सवाल है कि मेरे video में नॉइस वगैरह देखने को नहीं मिलता, तो इनका सवाल है कि कौन सा माइक वगैरह यूज़ करते हैं और कैसे करते हैं। देखिए मैं बोया का M1 use कर रहा हूँ, जब से वीडियो बना रहा हूँ तब से साढ़े आठ सौ रुपये का मिलता है।
ऑफर वगैरह में 700 तक का भी मिल जाएगा, लेकिन देखिएगा वहाँ पर ओरिजिनल और डुप्लीकेट वगैरह का भी मामला रहता है, तो अमेज़ॉन में जाइए रिव्यू वगैरह देख लीजिएगा। लेकिन बात करते हैं नॉइस की, तो देखिए नॉइस इसमें भी आता है, ऐसा नहीं है कि नहीं आता है। हाँ, हम पंखा वगैरह चलाते नहीं है, देखिए पसीना गिर रहा है तो इस तरह का मैनेज करना पड़ता है। और दूसरा चीज़ है कि अगर नॉइस आता है तो मोवावी वीडियो एडिटर से वीडियो को एडिट करिए, वहाँ पर 60% नॉइस को कैंसिल कर देगा। इस तरह की कुछ अपडेट है।
नहीं ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है।
आप कौन सा माइक यूज़ करते हैं और कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं, कमेंट करते हैं। Redmi note 12s की, ये जो है आज पोलैंड में लॉन्च हो चुका है, वहाँ पर इसकी प्राइस उनतीस हज़ार है, लेकिन इंडिया में इतना नहीं होगा। हीलियो का जी नाइन्टी सिक्स का प्रोसेसर है, एमोलेड डिस्प्ले 6.43 इंच का यहाँ पर डिस्प्ले दिया गया है जो 120 हर्ट्ज के साथ आता है, जो काफ़ी कमाल की बात है। अब ऐसा लग रहा है कि रेडमी अच्छा फ़ोन ला रहा है। One zero eight plus eight plus two का रियर कैमरा, सोलह का सेल्फी, पाँच हज़ार मिली एम्पियर आवर की बैटरी, तैंतीस वाट का फास्ट चार्जिंग। अगर इस स्पेस के साथ ये फोर जी फ़ोन ही अगर अंडर फोर्टीन थाउजेंड या फिफ्टीन थाउजेंड में आ जाता है तो काफ़ी ज़बरदस्त रहेगा। आपको ये कैसा लगेगा कमेंट में ज़रूर। चलिए बात करते हैं Poco F5 और F5 Pro। इन दोनों फ़ोन में सिर्फ एक चीज़ डिफरेंस है, बाकी पूरा का पूरा फ़ोन सेम है। और ये कल लॉन्च हो गया है, Poco F5 India में लॉन्च हुआ और प्रो वर्जन जो है ग्लोबली गया है। तो बात करते हैं Poco F5 की। आज का सुबह वाला वीडियो देखेंगे तो सारा स्पेसिफिकेशन वहाँ पता चल जाएगा, प्राइस वगैरह भी, लेकिन हम आपको बता देते हैं क्यों बार बार वो वीडियो देखें। चलिए तो बात करते हैं Poco F5 की। तो इसमें मिलता है आपको स्नैपड्रैगन सेवन जनरेशन टू वाला प्रोसेसर, एमोलेड डिस्प्ले 120 हर्ट्ज के साथ 6.7 इंच का। यहाँ पर कैमरा जो है चौंसठ आठ दो का, सोलह का सेल्फी, पाँच हज़ार मिली एम्पियर आवर का बैटरी, सिक्सटी सेवन वाट का फास्ट चार्जिंग। और यहाँ पर प्रो में आपको देखने को मिलेगा सब कुछ सेम, बस यहाँ पर जो प्रोसेसर है वो, वो स्नैपड्रैगन एट प्लस जेन वन वाला है। यहाँ पर बात करते हैं Poco F5 की प्राइस की, तो अट्ठाईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में ये फ़ोन आया है, लेकिन पहला सेल में आपको दो हज़ार तीन हज़ार का डिस्काउंट मिलेगा, छब्बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे मिलेगा और कार्ड डिस्काउंट लगाकर और भी इसको कम कर सकते हैं। वहीं बात करते हैं एफ प्रो की, तो ये थर्टी नाइन थाउजेंड में लॉन्च किया गया है, इंडियन मनी के हिसाब से कन्वर्ट करके बता रहे, तो इस तरह का है। आपको Poco F5 कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। चलिए बात करते हैं Realme Narzo n53। ये फ़ोन बहुत ही जल्दी इंडिया में देखने को मिलेगा क्योंकि इसकी टीजर पेज अमेजॉन में लिस्ट हो गई है और कमिंग सुन बताया जा रहा है। आपको जो भी लगता है ज़रूर बताइए कमेंट में। चलिए बात करते हैं Realme 11 सीरीज़ की, तो 11 Pro, Pro Plus और Realme 11 ये तीन फ़ोन लॉन्च हुआ है, जिसमें से 11 Pro Plus के बारे में बात किया जाए तो ये कन्वर्ट करके अगर देखा जाए तो पच्चीस हज़ार रेंज में ये फ़ोन लॉन्च हुआ है। इंडिया में आएगा अट्ठाईस तीस तक पहुंचेगा। इसमें मिलता है आपको डायमेंसिटी सेवन ज़ीरो फाइव ज़ीरो वाला प्रोसेसर, जो काफ़ी कैपेबल प्रोसेसर यहाँ पर देखने को मिलता है। एमोलेड डिस्प्ले वही सेम डिस्प्ले है जो Realme 10 Pro Plus में दिया गया, सेम डिस्प्ले वहाँ पर भी चिपकाया गया है। कैमरे के बारे में बात किया जाए, एच पी थ्री सेंसर दिया गया है टू हंड्रेड मेगापिक्सल का, प्लस एट प्लस टू, सोलह का सेल्फी, पाँच हज़ार मिली एम्पियर आवर की बैटरी, हंड्रेड वाट का फास्ट चार्जिंग, तो इसके साथ ये आया है। और लेदर बैक देखने को मिल रहा है, ऐसे ग्लास वाला भी इसका आता है। वहीं बात करते हैं 11 प्रो की, तो इसका जो प्राइस आया है बाईस हज़ार रुपये कन्वर्ट करके बताया जा रहा है। इसमें भी सेम सब कुछ सेम है, बस कैमरा जो है 108 प्लस 2 का है और 16 का सेल्फी है, बाकी सारा कुछ सेम है। और यहाँ पर कर्व डिस्प्ले वगैरह नहीं मिलता, नॉर्मल डिस्प्ले मिलता है, लेकिन वन ट्वेंटी हर्ट्स वगैरह इसमें देखने को मिलता है। वहीं बात करते हैं सिक्सटी सेवन वाट का फास्ट चार्जिंग इसमें देखने को मिलता है और बाईस हज़ार का फ़ोन है। वहीं बात करते हैं इलेवन की, तो इसमें मिलता है डायमेंसिटी सिक्स जीरो टू जीरो का प्रोसेसर, बाकी चौंसठ प्लस दो का रियर कैमरा, आठ का सेल्फी, पाँच हज़ार मिली एम्पियर आवर की बैटरी, तैंतीस वाट का फास्ट चार्जिंग और इसकी प्राइस है अठारह हज़ार रुपये। मुझे नहीं लगता कि ये वैल्यू फॉर मनी है। तो इस तरह का कुछ है। आपको ये तीनों फ़ोन इंडिया में आएगा तो किस प्राइस के साथ आएगा और किस प्राइस कौन से फ़ोन के लिए आप ज़्यादा एक्साइटेड हैं, कमेंट में ज़रूर बताइए। चलिए बात करते हैं Oppo Reno 10 Pro Plus। ये जो फ़ोन है गीक बेंच पर लिस्ट हो गया एट प्लस जेन वन वाला प्रोसेसर के साथ। आपको जो भी लगता है ज़रूर बताइए। बात करते हैं वन प्लस का Nord N thirty five G। ये फ़ोन एफ सी सी सर्टिफिकेशन में लिस्ट हो गया। आप देखिए कब तक आएगा, आपको जो भी लगता है ज़रूर बताइए कमेंट। चलिए बात करते हैं मोटो रेजर 40। इसकी इमेज वगैरह आ गई है और काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है सिल्वर कलर में। आपको ये कलर कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। चलिए बात करते हैं टेक्नो फैंटम वी योगा। अब ये जो फ़ोन है योगा करते करते सात कैमरा लाने वाला है, इस तरह की कुछ अपडेट है। अब जब आएगा तो आपको सारी डिटेल देंगे। वहीं बात करते हैं टेक्नो कैमॉन 20 की, तो ये फ़ोन जो है फिलीपीन वगैरह में कहीं पर लॉन्च कर दिया गया है, जिसमें आपको देखने को मिलता है डायमेंसिटी 8050 का नया चिपसेट जो आज लॉन्च हुआ है। इसकी प्राइस वगैरह वहाँ पर बताया जा रहा है कि तीस हज़ार रुपये तक का जाएगा और इसमें one zero eight plus eight plus two का रियर कैमरा वगैरह देखने को मिलेगा, एमोलेड डिस्प्ले। आपको क्या लगता है इंडिया में आएगा किस प्राइस के साथ, कमेंट में ज़रूर बताइए। बात करते हैं अब Nothing Phone 2 की, तो इसमें ऐसा बताया जा रहा है कि बैक में जो आपको लाइट दिख रहा था वो नोटिफिकेशन लाइट होगा और उसके बगल में जो बटन दिख रहा था वो नोटिफिकेशन मतलब अलर्ट स्लाइडर या नोटिफिकेशन स्लाइडर जो है वो देखने को मिलेगा। तो इस तरह का कुछ अपडेट है। आपको क्या लगता है Nothing Phone 2 आप बाय करेंगे, कमेंट में ज़रूर बताइए। हम आज थोड़ा लेट हो गया क्योंकि हम सो गए थे और हड़बड़ा के उठा और आपको वीडियो शूट करके दे रहा हूँ। वैसे वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, मॉर्निंग वाला वीडियो को ज़रूर देखिए और आपके कोई भी सवाल है कमेंट में पूछ सकते हैं। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए।